बच्चों, हम कक्षा नाइन्थ की हिंदी पढ़ रहे हैं और हमारी पाठ्य पुस्तक का नाम है क्षितिज। हम क्षितिज पाठ्य पुस्तक का काव्य खंड अध्याय दस और संत कवयित्री ललद्यद के बारे में पढ़ रहे हैं। हम कल इन सत कवि संत कवयित्री के वाक्य के बारे में पढ़ चुके हैं। आज हम उनके कुछ अभ्यास प्रश्न करेंगे जो हमारी पाठ्य पुस्तक में दिए गए हैं। देखो बच्चों, हमारा पहला प्रश्न है, रस्सी यहाँ किसके लिए प्रयुक्त हुआ है और वह कैसी है? देखो, यहाँ जो ये रस्सी शब्द है जो जीवन जीने के साधनों के लिए प्रयुक्त हुआ है, यानी जीवन जीने के साधन है वो रस्सी रूपी हैं और वह स्वभाव में कच्ची अर्थात नश्वर है। यह संत कवयित्री ये कहना चाहती है कि मैं रस्सी रूपी धागे से, जो कच्चा धागा है रस्सी रूपी, उससे अपने जीवन की नाव को खींच रही हूँ। अर्थात ये जीवन जीने के साधनों के लिए रस्सी शब्द प्रयुक्त हुआ है। हमारा अगला प्रश्न है, कवयित्री द्वारा मुक्ति के लिए किए जाने वाले सारे प्रयास व्यर्थ क्यों जा रहे हैं? कवयित्री अपनी मुक्ति के लिए यानी परमात्मा से मिलन के लिए बहुत प्रयास कर रही है, लेकिन वो सारे प्रयास हैं वो क्या हो रहे हैं, उनके व्यर्थ जा रहे हैं। क्योंकि कवयित्री को ऐसा प्रतीत हो रहा है कि कोरी भक्ति के सहारे या केवल भजन के सहारे या पूजन के सहारे परमात्मा की जो प्राप्ति की कामना करना कच्चे धागे की रस्सी से, यानी कच्चे धागे की रस्सी से नाव को खींचना जैसा है, यानी केवल भजन पूजन करना, इनसे हम परमात्मा को प्राप्त नहीं कर सकते हैं। इस प्रयास में जीवन बीता जा रहा है कि मैं किस प्रकार उस परमात्मा को प्राप्त करूं, लेकिन ईश्वर से मिलन नहीं हो पा रहा है। इससे उस इससे उसे लग रहा है कि उसकी सारी साधना है जो व्यर्थ जा रही है। हमारा अगला प्रश्न है, कवयित्री का घर जाने की चाह क्या है? ये घर जाने की चाह से क्या तात्पर्य है? देखो, प्रत्येक व्यक्ति होता है, जितने भी ये चराचर जगत है, जीव है, ये सब किससे उत्पन्न होते हैं? ये सब उस ईश्वर से उत्पन्न होते हैं जो कि क्या है, जो अनीश्वर है, यानी कि उसका कभी नाश नहीं होता। उस ईश्वर से ये सब उत्पन्न हुए हुए हैं और सभी उसी परमात्मा में विलीन होना चाहते हैं। उसी प्रकार जो कवयित्री है वो भी क्या चाहती है? मुक्ति या मोक्ष पाने की इच्छा। क्या चाहती है? मुक्ति या मोक्ष पाने की इच्छा। अर्थात मुक्ति या मोक्ष पाने की इच्छा सभी ईश्वर से उत्पन्न हुए हैं और परमात्मा के ही अंश हैं। वे उसी अभेद रूप से मिल जाने या मोक्ष पाने की इच्छा रखते हैं, यानी कि हम परमात्मा से उत्पन्न हुए हैं और परमात्मा में ही जाने की इच्छा रखते हैं। उसी प्रकार कवयित्री ये कहना चाहती है कि मैं उस परमात्मा से, परमात्मा के अंश से इस पृथ्वी पर आई हूँ और अब मेरी जो आत्मा है उसी परमात्मा में मिलना चाहती है। और इस तरह सभी लोग परमात्मा रूपी अपने घर जाने की इच्छा रखते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, भाव स्पष्ट कीजिए। ये वाक हम कवित्री के पढ़ चुके हैं, उनके कुछ कुछ लाइनें यहाँ दी हुई हैं, कुछ पंक्तियाँ हैं, उन पंक्तियों के जो भाव हैं वो हम यहाँ देखेंगे।
जेब टटोली कोड़ी ना पाई। देखो इसका क्या अर्थ है, इससे जो पहले की पंक्तियां हैं उनमें ये बताया गया है कि भाई जो कवयित्री है वो क्या करती रही, पूरे जीवन भर हठ योग साधना में लगी रही, और लेकिन जब अंत समय आया और जब ईश्वर ने उन्हें मोक्ष या मुक्ति देनी चाहिए या भवसागर से पार उतारना चाहा, तो वो ईश्वर को अपने सत्कर्मों की जो उतराई देना चाहती थी वो उनके पास थी नहीं। और जब लास्ट टाइम उन्होंने अपनी जेब टटोली सत्कर्मों के लिए कि मैंने कितने सत्कर्म किए, वो उन्होंने एक भी नहीं किया, क्योंकि वो तो हठ योग में लगी रही, कुंडलिनी जागरण में लगी रही। और जब उन्होंने अपनी जेब टटोली तो क्या हुआ, जेब को उन्होंने बिल्कुल खाली पाया। हम यहाँ इसको ऐसे लिख सकते हैं कि कवित्री को अनुभव होता है कि वह जीवन भर हठ योग साधना में लगी रही, किंतु उसे कोई सफलता ना मिल सकी और उसकी जेब खाली ही रही। हमारा अगला भाव स्पष्ट करना है निम्न पंक्तियों का। खा खा कर कुछ पाएगा नहीं, ना खा कर बनेगा अहंकारी। अब इसमें देखो यहाँ कवयित्री क्या कहना चाह रही है, वो कह रही है यदि तुम धरती पर जन्म लेते हो और जन्म लेने के बाद में केवल भौतिक सुख सुविधाओं को भोगते रहते हो तो क्या है, उससे तुम्हें कुछ मिलने वाला नहीं है, यानी कि तुम उस ईश्वर को प्राप्त नहीं कर पाओगे। और यदि तुम नहीं खाओगे, यदि तुम जन्म लेते ही केवल ईश्वर साधना में लग जाओगे और कहोगे कि हम तो केवल ईश्वर का बात का भजन कर रहे हैं, हमें तो ईश्वर ने इस पृथ्वी पर भौतिक सुख सुविधाएं भोगने के लिए भेजा था, लेकिन हमने उन सुख सुविधाओं का बिल्कुल भी उपभोग नहीं किया, तो क्या आएगा, हम मन में एक अहंकार आ जाएगा, मन में एक घमंड आ जाएगा। तो यहाँ कवयित्री कहना चाहती है मनुष्य भोग कर करके अपना शरीर भी नष्ट कर लेता है। क्या कर लेता है, यानी भौतिक सुख सुविधाओं को भोग भोग करके अपने पूरे शरीर का सर्वनाश कर लेता है और उसे कोई उपलब्धि भी नहीं मिलती है, यानी वो कोई उपलब्धि प्राप्त नहीं कर पाता, यानी कि उस ईश्वर में विलीन नहीं हो पाता। वह भोग के प्रति आसक्त रहकर परमात्मा से दूर होता जाता है। तो इसमें क्या कहना चाहती है कवयित्री कि वह भोग के प्रति आसक्त होकर के परमात्मा से दूर होता चला जाता है। हमारा अगला प्रश्न है, बंद द्वार की सांकल खोलने के लिए ललद्यद ने क्या उपाय सुझाया है? बंद द्वार की सांकल यानी कि जो ईश्वर हैं उनके जो द्वार बंद है, हमारे जो मोक्ष रूपी द्वार बंद है, उन द्वारों को किस प्रकार हम खोल सकते हैं, उसका एक उपाय बताया है संत कवयित्री ने कि बंद द्वार की सांकल खोलने के लिए कवयित्री ललद्यद ने ये उपाय सुझाया है कि भोग और त्याग के भोग और त्याग के बीच में सदैव संतुलन बनाए रखना चाहिए। ना तो बहुत अधिक भोग प्राप्त करनी चाहिए, ना ही बहुत अधिक त्याग करना चाहिए, अर्थात मध्यम मार्ग को अपनाना चाहिए, तभी प्रभु मिलन के द्वार खुलेंगे। यानी कि प्रभु के बंद द्वार की सांकल खोलने का एक बहुत सरल सा उपाय है कि हमें सदैव मध्यम मार्ग अपनाना चाहिए, यानी कि जीवन को जीते हुए, संसारिक सुख सुविधाओं को भोगते हुए सत्कर्म करते रहना चाहिए।
हमारा अगला प्रश्न है, ईश्वर प्राप्ति के लिए बहुत से साधक हठ योग जैसी कठिन साधना भी करते हैं। देखो, ये जो हठ योग है ये नाथपंथी लोग करते हैं। नाथपंथी लोग वो होते हैं जो साधु सन्यासी बन जाते हैं, पूरे अपने बाल निकाल देते हैं और उसके साथ अपने कानों में बड़े बड़े छेद करवा लेते हैं, वो कहलाते हैं नाथपंथी योग। और वो हठ योग जैसी बहुत सारी योग साधनाएं, योग युक्तियाँ अपनाते हैं। तो ईश्वर प्राप्ति के लिए बहुत से साधक हठ योग जैसी कठिन साधना भी करते हैं, लेकिन उससे भी उन्हें लक्ष्य की प्राप्ति नहीं होती है और उनसे भी उन्हें ईश्वर नहीं प्राप्त होते। ये भाव किन पंक्तियों में व्यक्त हुआ है? देखो, ये एक वाक है कवित्री का, जिसमें उन्होंने लिखा है कि चाहे कितना ही हठ योग या कितनी कठिन साधना कर लो, लेकिन उससे भी तुम्हें ईश्वर की प्राप्ति होने वाली नहीं है। तो ये भाव जो पंक्तियां हैं मैं आपको बता रही हूँ। आई सीधी राह से गई न सीधी राह, सुषुम सेतु पर खड़ी थी। सुषुम सेतु पर मतलब मैं हठ योग पर खड़ी थी, योग की युक्तियां अपना रही थी। बीत गया दिन, हाँ पूरा दिन बीत गया, लेकिन मुझे ईश्वर की प्राप्ति नहीं हुई। जेब टटोली कोड़ी न पाई, यानी अपना पूरा जन्म इस सुषुम्ना सेतु पर लगा दिया मैंने, कुंडलिनी जागरण में लगा दिया, सुषुम्ना नाड़ी को जागृत करने में लगा दिया। तो क्या हुआ, सारा समय था जो मेरे जीवन का वो बीत गया। और जब मैंने लास्ट टाइम में जेब टटोली तो मुझे उसमें सत्कर्म की कोई भी कोड़ी तक भी नहीं मिली, यानी एक नाम मात्र का भी मुझे उस पर सत्कर्म नहीं मिला मेरा करा हुआ। तो मांझी को दू क्या उतरा है, जब ईश्वर मुझे भवसागर से पार कराने आए हैं तो मैं उन्हें सत्कर्म रूपी कौन सी उतराई उनको दूं, यानी कि मैंने अपना पूरा जीवन व्यर्थ ही गंवा दिया। हमारा अगला प्रश्न है, ज्ञानी, ज्ञानी जो शब्द है उस शब्द से कवयित्री का क्या अभिप्राय है? देखो, ज्ञानी से यहाँ कवयित्री का अभिप्राय है जिसने परमात्मा को जान लिया हो, यानी परमात्मा क्या है, या जिसने आत्मा को पहचान लिया हो। हमारा अगला प्रश्न है, हमारे संतों, भक्तों और महापुरुषों ने बार-बार चेताया है कि मनुष्यों में परस्पर किसी भी प्रकार का कोई भेदभाव नहीं होता, लेकिन आज भी हमारे समाज में भेदभाव दिखाई पड़ता है। देखो, हमारे भक्तिकालीन जो संत थे और आधुनिक काल के महापुरुष थे, जैसे भक्तिकालीन संत कबीर जी हैं, मीरा जी हैं, रैदास जी हैं, इसके अलावा आधुनिक काल के जितने भी महापुरुष हैं, विवेकानंद जी हैं, दयानंद सरस्वती है, महात्मा गांधी है, इन्होंने क्या बताया था कि मनुष्यों में आपसी भेदभाव नहीं होता। देखो, ईश्वर ने एक मनुष्य को बना के नीचे भेजा, लेकिन इंसान ने स्वयं ने, मनुष्य ने अपने आप को बांट लिया, जातिगत आधार पे बांट लिया, वर्गगत आधार पे बांट लिया, धर्म के आधार पर बांट लिया और संप्रदाय के आधार पर आपस में बांट लिया। तो ये जो जातियां, धर्म, संप्रदाय, ये ईश्वर ने बना करके नहीं भेजी, ये इंसान ने स्वयं अपने आप बनाई है। तो देखो, इसमें हमारा क्या प्रश्न है, आपकी दृष्टि में इस कारण देश और समाज को क्या हानि हो रही है? यानी जो हम आपस में बट गए हैं, जातिगत रूप से, धर्म के रूप में, संप्रदाय के रूप में, वर्ग के रूप में और उच्च कुल और निम्न कुल के रूप में, उससे देश और समाज को क्या हानि हो रही है। देखो, आपसी भेदभाव के कारण देश और समाज को बहुत बड़ी हानि हो रही है। ये सब आपके सामने प्रत्यक्ष रूप से आप डेली अखबारों में पढ़ते हो कि देखते हो कि किस प्रकार रोजाना दंगे होते हैं धर्म के आधार पर, संप्रदाय के आधार पर, उससे देश और समाज दोनों को बहुत हानि हो रही है। सबसे बड़ी हानि तो यह है कि समाज आपस में बट गया है, यानी व्यक्ति जब आपस में मिलकर रहते हैं तो समूह बनाते हैं और समाज बना समाज बनाते हैं। यानी कि इंसान की प्रकृति होती है कि वो समाज में या समूह में रहे। तो ये क्या है, ये जो प्रकृति है ये क्या हो रही है, अब जातिगत रूप से, धार्मिक रूप से, संप्रदाय के रूप से बढ़ती हुई चली जा रही है, जिसके कारण अनेक झगड़े खड़े हो गए। लोग धर्म के नाम पर बहुत झगड़ा करते हैं आपस में, आए दिन झगड़े होते हैं धर्म के नाम पर। हिंदू और मुसलमानों के नाम पे झगड़े होते हैं। हिंदू और मुसलमान किस लिए झगड़े होते हैं? इंसानों में आपस में कोई आपसी मतभेद नहीं है, केवल धर्म के आधार पर झगड़े करते हैं कि हम हमारा धर्म बड़ा है, कभी कोई कहता है हमारा धर्म बड़ा है। हिंदू और मुसलमानों के बीच मतभेद की या भेदभाव की दीवार खड़ी हो गई है। इस कारण सांप्रदायिक दंगे होते हैं। यानी सांप्रदायिक दंगे किस लिए होते हैं? धार्मिक आधार पर होते हैं। इसी कारण देश और समाज दोनों को बहुत बड़ी हानि हो रही है। तो हमको क्या करना चाहिए? हमको ये करना चाहिए कि हमारा देश और समाज दोनों मिलजुल कर रहे हैं, यानी धर्म के आधार पर, संप्रदाय के आधार पर, जाति के आधार पर आपस में नहीं लड़े। खै पार्ट है कि आपसी भेदभाव को मिटाने के लिए अपने सुझाव दीजिए। ये तो हमारे भेदभाव हो गए, लेकिन इन भेदभावों को हम कैसे मिटा सकते हैं, इसके हमें कुछ सुझाव मैं आपको बता रही हूँ। ये आवश्यक नहीं है कि जो सुझाव मैंने बताए हैं आप भी वही सुझाव लिखें, आप अपनी तरफ से भी कुछ सुझाव इसमें ऐड कर सकते हैं। देखो, आपसी भेदभाव मिटाने का सबसे अच्छा उपाय यह है कि हमें उन बातों की चर्चा नहीं करनी चाहिए जिनसे कि हमारा आपसी भेदभाव बढ़े। यानी धर्म के नाम पे हमें कोई बातचीत नहीं करनी चाहिए ज़्यादा, ना ही हमें कोई समाज, जाति, वर्ग के बारे में ज़्यादा बातचीत करनी चाहिए। हमें आपसी प्रेम, सौहार्द और एकता पर बल देना चाहिए। यानी हम सब क्या हैं? हम सब भारतवासी हैं। हम सब क्या हैं? भारतवासी हैं। ना हम हिंदू हैं, ना हम मुसलमान हैं, ना हम ये धर्म के आधार पर या ना हम किसी जाति के आधार पर हमें आपस में बंटना चाहिए। हमें अपनी एकता पर बल देना चाहिए। जातिवाद और क्षेत्रवाद की भावना समाप्त की जानी चाहिए। मैंने आपको बताया जातिवाद यानी ना हम हिंदू हैं ना हम मुसलमान हैं। क्षेत्रवाद, ना मैं राजस्थानी हूँ, ना मैं बिहारी हूँ और ना ही मैं किसी उत्तर प्रदेश का हूँ, या मैं किसी मतलब जैसे लोग कह देते हैं ना कि आप कहाँ से हैं, मैं महाराष्ट्रियन हूँ, मैं कहाँ से हूँ, मैं राजस्थानी हूँ। तो इस तरह क्षेत्रवाद नहीं फैलाना चाहिए। जातिवाद, मैं हिंदू हूँ, मैं मुसलमान हूँ, मैं सिख हूँ, मैं ईसाई हूँ, तो इस तरीके का जातिवाद भी नहीं फैलाना चाहिए। हम सब क्या हैं? हम सब भारतवासी हैं।
सभी संप्रदाय और सभी धर्मों को, जितने भी संप्रदाय के लोग हैं, सभी धर्म के लोगों को बिना किसी भेदभाव के एक दूसरे के त्योहारों में मिलकर भाग लेना चाहिए। देखो, हमारा जो देश है भारत एक धर्मनिरपेक्ष राज्य है, यहाँ सभी धर्मों का समान आदर किया जाता है। तो हमें सभी धर्मों के लोगों को आपस में एक दूसरे के त्योहारों में मिलजुल कर और हंसी खुशी उन त्योहारों को मनाना चाहिए। तो संक्षेप में इन उपायों से हम आपसी भेदभाव को दूर कर सकते हैं या इनसे आपसी भेदभाव दूर हो सकता है। तो देखो, ये हमारे बच्चों ललद्यद जो हमारी संत कवयित्री है उसके जो पाठ्य पुस्तक के प्रश्न हैं वो आज हो चुके हैं। आप इन प्रश्नों को ध्यान से दोबारा सुनिए और इन्हें अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखने का प्रयास कीजिए। धन्यवाद।